Road man of India, future man of India, man power innovation, flyover man, एक सक्सेस बिजनेसमैन और उससे भी कहीं ज्यादा एक सक्सेस पॉलिटिशियन। इतने सारे नामकरण और अलंकरण, लेकिन अपने सिद्धांतों से समझौता बिल्कुल भी नहीं। आखिर कौन है यह विरला इंसान जो आज के उस दौर में है जहां ना Business बिना घपलेबाजी के चलता है और ना ही Politics बगैर करप्शन के। लेकिन है एक ऐसा व्यक्ति जिस पर आज हम POWER POLITICS में चर्चा करने वाले हैं। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं विजय वर्मा। POWER POLITICS में आज हम बात करने जा रहे हैं उस शख्सियत की जिसने देश के राष्ट्रीय राजमार्गों से गांव, शहर, ढाणी को जोड़ने के बमुश्किल सफर को खेल खेल में पूरा कर लिया। वो शख्स हैं भारत के केंद्रीय कैबिनेट सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी, जो एक बार फिर से लोकसभा चुनाव 2024 में नागौर लोकसभा से भाजपा के प्रत्याशी हैं और चुनाव से ठीक पहले अपने बड़े बयानों को लेकर चर्चाओं में फिर से आ गए हैं। नितिन गडकरी ने कहा है कि इस बार लोकसभा चुनाव में वो पोस्टर बैनर नहीं लगवाएंगे, नहीं चाय पानी पिलवाएंगे। उन्होंने आगे कहा है कि जिसको वोट देना है वो खुदा कर देगा, जिसको नहीं देना है वो नहीं देगा। गडकरी ने यह भी कहा है कि चुनाव में न उन्होंने रिश्वत ली है, न लेंगे और न किसी को ऐसा करने की अनुमति देंगे। लेकिन उन्होंने कहा है कि उन्हें विश्वास है कि मैं ईमानदारी से आप सभी की सेवा कर सकूंगा। उनके ऐसे बेबाक बयानों को लेकर सियासी पंडित कई तरह के मायने निकालते हैं। तो महज 17 साल की उम्र में ही अपना सियासी सफर शुरू करने वाले नितिन गडकरी ने राजनीति और व्यापार दोनों में ही खुद का लोहा मनवाया है। सियासत ने अपने रंग ढंग चाल सब बदली, लेकिन नितिन गडकरी का मंत्रालय नहीं बदला। विदेश की सबसे बड़ी पार्टी राष्ट्र भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष रह चुके हैं और खुले मंचों पर गाहे बगाहे पार्टी के प्रति अपने असंतोष को भी सार्वजनिक रूप से जाहिर कर देते हैं, फिर चाहे कोई नाराज हो या खुश। नितिन गडकरी का जन्म 27 मई उन्नीस सौ सत्तावन को महाराष्ट्र के नागपुर शहर में हुआ था। उनका पूरा नाम nitin jairam gadkari है। इनके पिता का नाम जयराम रामचंद्र गडकरी और माता का नाम भानुताई गडकरी है। बचपन में इनका जीवन बहुत ही गरीबी में बीता था। इनकी पारिवारिक स्थिति बहुत खराब थी। इन्होंने अपनी शिक्षा को पूरा करने के लिए काफी तरह का संघर्ष किया था। संघर्षों से गुजरते हुए उन्होंने अपनी शिक्षा जारी रखी। राष्ट्रसंत तुकड़ोजी महाराज नागपुर विश्वविद्यालय से उन्होंने बीकॉम के साथ ही एलएलबी की शिक्षा भी पूरी की। पढ़ाई के साथ ही नितिन गडकरी पॉलिटिकली और सामाजिक रूप से काफी सक्रिय रहे। 17 साल की उम्र में ही वे एबीवीपी से और फिर बाद में भारतीय जनता युवा मोर्चा से जुड़ गए। राजनीति में सक्रिय रहते हुए उन्होंने खुद को एक लीडर के तौर पर रिप्रेजेंट किया। उनकी इसी काबिलियत की वजह से उन्हें तत्कालीन बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष राजनाथ सिंह ने महाराष्ट्र बीजेपी का प्रदेश अध्यक्ष बनाने की पैरवी की।
गडकरी के नाम पर पूरी भाजपा ने ही सहमति जता दी। जब उन्नीस में महाराष्ट्र में शिवसेना भाजपा गठबंधन की सरकार बनी तो उन्हें लोक निर्माण मंत्री बनाया गया। अपने चार साल के कार्यकाल में उन्होंने सराहनीय कार्य किया। मंत्री रहते हुए गडकरी ने मुंबई में इतने फ्लाईओवर बनवाए कि उन्हें फ्लाईओवर मैन के नाम से जाना जाने लगा। उन्होंने न केवल भारत की जनता को बल्कि भारतीय उद्योगपति रतन टाटा को भी प्रभावित किया। नितिन गडकरी इसी वजह से महाराष्ट्र बीजेपी में सीएम का फेस भी हुआ करते थे। उन्होंने लीडर ऑफ अपोजिशन की भूमिका भी निभाई। उनकी कार्यकुशलता और निष्ठा की वजह से उन्हें साल 2009 में बीजेपी का राष्ट्रीय अध्यक्ष चुन लिया गया। एक और खास बात, वे गडकरी का काम करने का जो तरीका और आइडियोलॉजी थी वो बीजेपी से कहीं ना कहीं मेल खाती थी। यही वजह है कि वे अध्यक्ष के तौर पर सफल रहे। इसके पीछे एक वजह और भी है कि वे आरएसएस के सदस्य रहे हैं। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जैसा बड़ा पद बहुत ही बड़ा टास्क था, लेकिन उनका विजन काफी क्लियर था और उसी विजन के साथ वे पार्टी में ऊर्जा भरते गए। हालांकि बीजेपी राज्य सरकारों के दबाव के बाद साल 2013 में उन्होंने राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया और यह बड़ा मुश्किल दौर था क्योंकि इसके एक साल बाद ही लोकसभा चुनाव होने थे। लेकिन चार साल में गडकरी ने जबरदस्त फ्रेमवर्क तैयार कर दिया था और इसी वजह से 2014 में भाजपा को अप्रत्याशित जीत मिली। 2014 में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बने और नितिन गडकरी को सड़क परिवहन मंत्रालय मिला। उनका पांच साल का कार्य इतना प्रभावशाली रहा कि 2019 के लोकसभा चुनाव में भी जब बीजेपी को जीत मिली तब गडकरी को सड़क परिवहन मंत्रालय दोबारा मिला। 2019 में बीजेपी का जब सत्ता में आई तब कई फेरबदल किए गए। कुछ ऐसे मंत्रालय थे जिन पर कोई बदलाव नहीं हुआ, उन्हीं में से एक था सड़क परिवहन मंत्रालय, जिस पर लगातार नितिन गडकरी केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री के तौर पर आज भी काबिज है। गडकरी को जब दूसरी बार यह मंत्रालय मिला तो उन्होंने यह लक्ष्य रखा था कि 40 किलोमीटर प्रतिदिन के हिसाब से देश में विश्व स्तरीय राष्ट्रीय राजमार्गों के 60,000 किलोमीटर का निर्माण कराएंगे और 2024 आते आते वे इस लक्ष्य के बिल्कुल करीब पहुंच गए और आज देश में 37 किलोमीटर प्रतिदिन के हिसाब से सड़कें बनाई जा रही हैं। इसीलिए विश्व में सबसे तेजी से सड़क निर्माण का रिकॉर्ड भी भारत के नाम हो चुका है और इसे अचीव करने वाले सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी हैं। गडकरी का विवाह 18 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को हुआ था। पत्नी कंचन गडकरी सामाजिक कार्यकर्ता हैं। इनके दो बेटे हैं, नितिन गडकरी और सारंग गडकरी। दोनों ही बड़े बिजनेसमैन हैं जो फर्नीचर और अप्लायंसेज प्राइवेट लिमिटेड का कार्य करते हैं। एक बेटी भी है केतकी गडकरी, जो कि एक बड़ी फलों की कंपनी की मालिक है। यह कंपनी विदेशों में फलों का निर्यात करती है। इस बार भाजपा 400 पार का लक्ष्य लेकर चल रही है। तो दोबारा बीजेपी की सरकार का गठन हुआ तो इस बार उनके क्या लक्ष्य होंगे यह तो वे ही बता सकते हैं। फिलहाल POWER POLITICS में बस इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।